नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका EDUCATION POINT ONLINE में। आज अपन देखने वाले हैं prepration, properties and uses of PVC, PMMA, Teflon, nylon 6, nylon 6,6 and polyester. ये एग्जाम में शॉर्ट नोट की फॉर्म में या फिर एक क्वेश्चन की फॉर्म में पूछ सकता है कि Prepration प्रॉपर्टीज बताइए PVC की, PMMA की, Teflon की, Nylon 6 और भी दो तीन कंपाउंड है, वो मैं नेक्स्ट पार्ट में करूंगा क्योंकि इस वाले पार्ट में बनाता तो वीडियो थोड़ी लेंथी हो जाती है। ठीक है, तो इसमें अपन ये वाली चीज समझ लेते हैं आखिर इसकी Prepration क्या है, प्रॉपर्टीज क्या है और इसके यूजेस क्या है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट में अपन दूसरे वाले को समझेंगे। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट के अपन वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अपन समझेंगे आखिर PVC क्या होता है, सबसे पहला वाला पॉइंट। ठीक है, PVC का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, पॉलीविनाइल क्लोराइड। ठीक है, ये क्या है, एक टाइप का पॉलीमर है। वहीं अगर अपन ने देखा था कि पॉलीमर किससे बना होता है, छोटे छोटे जो मोनोमर होते हैं, बहुत सारे मोनोमर होते हैं, उनसे मिलके पॉलीमर बना होता है, है ना। तो अगर इसको पॉली को हटा देंगे और ये विनाइल क्लोराइड को ही देखें, अभी विनाइल क्लोराइड क्या है, एक टाइप का मोनोमर है और एडिशन प्रोसेस में अपन ने देखा था बहुत सारे मिलके पॉलीमर, एक नहीं बहुत सारे मोनोमर मिलके क्या करते हैं, एक पॉलीमर का फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, तो विनाइल क्लोराइड क्या होगा, बहुत सारे जब मिल जाएंगे तो क्या करेंगे, एक पॉलीविनाइल क्लोराइड जिसको अपन एक पॉलीमर बोलते हैं उसका फॉर्मेशन करेंगे। ठीक है, जैसे अगर इसकी Prepration देखें कि आखिर पॉलीविनाइल क्लोराइड किस तरह से फॉर्म होता है, तो ये जो अपने क्या लिया है विनाइल क्लोराइड, जिसकी मैंने अभी बात करी आपको, ये क्या है, एक टाइप का मोनोमर है। ठीक है, तो इसी तरह बहुत सारे अपने मोनोमर्स लेते हैं अपन लोग। जो एडिशन प्रोसेस आपने देखी हो, एडिशन polymerization प्रोसेस, उसमें क्या होता है, बहुत सारे polymerization एक, बहुत सारे मोनोमर एक साथ मिलते हैं, जिसमें क्या होता है, polymerization की प्रोसेस होती है। अब इसमें क्या होगा, ठीक है, ये पॉली, ये पॉलीमर किस तरह से बनेगा, जो अपने ये मोनोमर है इसमें जो ये बॉन्ड लगा हुआ है, ये जब ब्रेक होगा, ये जब ब्रेक होगा तो क्या होगा, एक बॉन्ड इधर लग जाएगा, एक बॉन्ड इधर लग जाएगा। ठीक है, और जैसा कंपाउंड है वैसा का वैसा सिमिलर रहेगा। तो ये जो विनाइल क्लोराइड जो मोनोमर था, ये क्या बन जाएगा अपना पॉलीविनाइल क्लोराइड, जो एक टाइप का क्या है, पॉलीमर। I hope so अपन किस तरह से पॉलीविनाइल क्लोराइड बना है वो समझ में आ गया। अपन ने क्या लिया है, पहले एक विनाइल क्लोराइड लिया है, विनाइल क्लोराइड लिया, ठीक है, उसका polymerization प्रोसेस करें। जैसे अपन polymerization करवाते हैं, जैसे ही अपन polymerization करवाते हैं तो क्या होगा, ये जो डबल बॉन्ड है इसमें से ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। ठीक है, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, जिससे क्या है, एक बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा, एक बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा, जिससे मल्टीपल कंपाउंड साथ में जुड़ते जाएंगे, है ना। तो ये जो विनाइल क्लोराइड है ये क्या बन जाएगा, polyvinyl chloride. I hope so अपन को Prepration बहुत से क्लियर हो गई होगी। ठीक है, वहीं अगर प्रॉपर्टीज की बात करें, प्रॉपर्टीज में नंबर वन प्रॉपर्टी क्या है, PVC is colourless, odourless and non flammable. Colourless मतलब इसका कोई कलर नहीं होता, ऑर्डरलेस मतलब इसकी कोई स्मेल नहीं होती, और नॉन फ्लेमेबल मतलब ये कि जलता नहीं है। ठीक है, उसके बाद second property, it has chemical oil resistant. Chemical और जो ऑयल्स रहते हैं उसको ये करता है, रेजिस्ट करता है। वहीं अगर third point, it has resistant to weathering, ये क्या करता है, वेदरिंग को रेजिस्ट करता है। वहीं अगर यूजेस की बात करें, कहां कहां पे PVC यूज होता है, तो it is used for making pipes for drainage. जो अपने ड्रेनेज सिस्टम होता है, ठीक है, जो अपने नल लगे रहते हैं उसमें PVC का यूज होता है, ठीक है। Second, it is used for making window frame and bottle. जो विंडो के फ्रेम्स रहते हैं और बॉटल्स रहती है वो बनाने में इसका यूज होता है। Third, it is used for making rainwear. जो अपनी रेनकोट होती है, बारिश का मौसम अभी आ ही गया है तो अपन जो रेनकोट पहनते हैं उसको भी बनाने में अपन का किसका, PVC का यूज होता है। I hope so अपन को इसके Prepration किस तरह से PVC बना है, जिसको अपन पॉलीविनाइल क्लोराइड बोलते हैं, ये किस तरह से बना है, ठीक है, वो देख लिया उसकी Prepration. सेकंड उसकी प्रॉपर्टीज समझ ली, ठीक है, क्या क्या प्रॉपर्टीज और कहाँ कहाँ पे PVC यूज होता है वो भी देख लिया, ठीक है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछने को आए कि बताइए, डिफाइन करिए कि PVC prepration, properties and uses of PVC, PMMA, तो सिंपल PVC में आपको ये तीन चार चीजें लिख देनी है, आपको पूरे नंबर मिल रहे होंगे, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं सेकंड वाले उसकी तरफ जो है PMMA. चलिए अब देख लेते हैं अपन सेकंड वाले को, जिसका नाम क्या है, PMMA। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, पॉलीमिथाइल मैथ एसेलरेट, एसेलरेट, ठीक है। तो इसका ये क्या होता है, अपन इसको भी पॉलीमर, पॉली को अगर हटा देते हैं तो जो अपना बचता है मिथाइल मैथ एसेलरेट, ये क्या होता है अपना मोनोमर, ठीक है। ये मोनोमर जिसको अपन MMA बोलते हैं, यानी कि मिथाइल मैथ एसिलेटेड, ये क्या होता है, जब ये ब्रेकडाउन होता है, जब इसमें क्या होती है, polymerization की प्रोसेस होती है, क्या, polymerization प्रोसेस जब इसमें होती है तो क्या होता है, ये जो डबल बॉन्ड है ये क्या होता है, ब्रेक होता है, ये डबल बॉन्ड ब्रेक होगा और जो एक यहाँ पे लग जाएगा और एक यहाँ पे लग जाएगा, जिससे अदर जो मोनोमर्स हैं वो भी आपके इससे जुड़ जाएंगे और बहुत सारे मोनोमर जब एक साथ जुड़ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये एक पॉलीमर बन जाएगा, जिसको अपन बोलते हैं पॉलीमिथाइल मैथ एसेलरेट, ठीक है। I hope so इसके Prepration अपन को क्लियर हो गई। सबसे पहले क्या हुआ, एक मोनोमर, जो मोनोमर था वो आके इसकी Prepration हुई, जिसमें अपन क्या हुआ, मोनोमर एक जुड़ा, ठीक है, जिसका नाम क्या था, मिथाइल मैथ एसिलेट। इसमें जब polymerization की प्रोसेस हुई, जब polymerization की प्रोसेस हुई तो ये जो कंपाउंड बन गया इसका क्या है, डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, एक बॉन्ड यहाँ पे जुड़ गया, एक बॉन्ड यहाँ पे जुड़ गया, जिससे बहुत सारे मोनोमर्स एक साथ आके जुड़ गए, जिससे ये जो अपना मोनोमर था ये क्या बन गया, पॉलीमर, जिस पॉलीमर का नाम क्या है, polymethyl meth acrylate. I hope so अपन को Prepration बहुत से समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब उसकी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, कहां कहां पे इसकी प्रॉपर्टीज है। It is transparent with blunt edges and same as PVC, ठीक है। इसके जो प्रॉपर्टीज है सेम PVC में जो अपनी प्रॉपर्टीज थी उसी की तरह है, जैसे PVC इज कलरलेस, उसी तरह अपन लिख सकते हैं PMMA is colourless, odourless and non flammable. उसके बाद it has chemical और ऑयल रेजिस्टेंस, और ये भी अपना वेदरिंग रेजिस्टेंट होता है, ठीक है। तो यही प्रॉपर्टीज सेम अपन PMMA भी लिख सकते हैं, ठीक है, इसलिए मैंने इसमें नहीं लिखी है प्रॉपर्टीज। उसके बाद यूजेस कहां कहां पे PMMA का यूज किया जाता है, it is used in pseudo glass. Second, it is used for making vehicle glass and window glass. जो अपने आपने व्हीकल देखे होंगे, जो अपनी कार्स हो गई या फिर बाइक्स हो गई, इसमें जो अपने व्हीकल में जो ग्लास लगे रहते हैं और जो विंडो ग्लास लगे रहते हैं, कार में जो अपने विंडो ग्लास लगे रहते हैं, उसमें अपन किसका यूज कर सकते हैं, PMA का यूज, PMMA का यूज करते हैं, PMMA, हाँ, PMMA का यूज करते हैं, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, polymethyl meth acrylate. I hope so अपन को क्लियर हो गया होगा। सिंपली आपको इसको नोट कर लेना है, फिर अपन थर्ड उसकी तरफ बढ़ते हैं जो क्या है, शायद Teflon है, है ना, तो इसको आप नोट कर लीजिए, फिर अपन थर्ड पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अब थर्ड पॉइंट जो अपना क्या है, Teflon, जो इसकी अपन Prepration प्रॉपर्टी, Prepration देख लेते हैं, उसके बाद प्रॉपर्टी देखेंगे, फिर यूज देखेंगे, ठीक है। Teflon का फुल, जो अपना शॉर्ट फॉर्म होता है उसको क्या बोलते हैं, पीटीएफई, जिसको अपन अगर इसका फुल फॉर्म देखें तो क्या है, पॉलीटेट्राफ्लूरोएथाइलीन, पॉलीटेट्राफ्लूरोएथाइलीन, ठीक है। इसमें से भी वही है कि पॉली को अगर अपन हटा दे, पॉली को अगर हटा दे तो जो बचता है अपने पास टेट्राफ्लूरोएथाइलीन, ये क्या होता है, एक मोनोमर होता है, ठीक है। ये मोनोमर अपन ने लिया, Prepration इसकी बनाने के लिए क्या करेंगे, ये मोनोमर को लेंगे जिसका नाम क्या है, टेट्राफ्लूरोएथाइलीन, इसकी अपन polymerization प्रोसेस कराएंगे। जैसे ही अपन polymerization प्रोसेस कराते हैं तो क्या होगा, ये डबल बॉन्ड जो है इसका ब्रेक होगा। जैसे ही डबल बॉन्ड ब्रेक होता है तो यहाँ कार्बन में एक लग जाएगा, यहाँ कार्बन, जैसे ये लग गया और एक ये लग गया, ठीक है। जिससे क्या होगा, अदर मोनोमर साथ में आके जुड़ेंगे। जैसे ही अदर मोनोमर साथ में आके जुड़ते हैं तो क्या होगा, अदर मोनोमर जैसे साथ में आके जुड़ते हैं, जब बहुत सारे मोनोमर एक दूसरे जुड़ जाते हैं तो क्या कहलाता है वो, पॉलीमर, ठीक है। तो ये पॉलीमर बन जाएगा, जिस पॉलीमर का नाम क्या है, पॉलीटेट्राफ्लूरोएथाइलीन। पहले क्या था, टेट्राफ्लूरोएथाइलीन। जब इसका polymerization हुआ, जब ये बहुत सारे मोनोमर इससे आगे जुड़ गए और ये पॉलीमर बन गया, तो उसका नाम हो गया पॉलीटेट्राफ्लूरोएथाइलीन, ठीक है। तो सिंपली अपन को Prepration आई होप सो आपको क्लियर हो गई होगी। ये कंपाउंड थोड़े से आपको याद रखने पड़ेंगे, जैसे हो गया अपने किसके, थोड़ा सा मैं पीछे ले चलो, जैसे PVC के भी आपको याद करने पड़ेंगे, मोनोमर इसको आपको याद रखना पड़ेगा कि विनाइल क्लोराइड क्या होता है, ठीक है, इसका ऑर्गेनिक कंपाउंड। उसके बाद PMMA का भी आपको याद रखना पड़ेगा कि मिथाइल मैथ एसिलेट क्या होता है, ठीक है। उसके बाद थर्ड उस पर आए, आप इसको एक, एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे ना, जब आप लिख के देखेंगे अपनी जो नोटबुक है उसमें तीन से तीन से चार बार आप इसको प्रैक्टिस करना। प्रैक्टिस करने के बाद आपके ऑटोमेटिकली माइंड में बैठ जाएगा ये चीज, ठीक है। आप Teflon भी अपन को समझ में आ गया, इसकी प्रॉपर्टीज क्या है, it has excellent resistant to heat, heat का ये बहुत ज्यादा रेजिस्टेंट करता है, ठीक है। उसके बाद it has greater resistant to chemical and oil, chemical और ऑयल को भी बहुत ज्यादा रेजिस्ट करता है, ग्रेटर रेजिस्टेंट, ठीक है। उसके बाद it has anti rusting properties, ठीक है, रस्टिंग एंटी रस्टिंग प्रॉपर्टीज होती है इसमें, जिससे रस्ट लगना बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, रस्टिंग नहीं पैदा होती है, ठीक है। इसके यूजेस कहाँ होते हैं Teflon के, it is use for making non stick utensils, ठीक है। नॉन स्टिक यूटेंसिल्स में अपन इसका यूज कर सकते हैं, मतलब यूटेंसिल्स का मतलब बर्तन, जो अपन ने देखा होगा ना, आपके स्टील स्टील के बर्तन घर में यूज होते हैं, उसमें अपन किसका यूज कर सकते हैं, Teflon का, ठीक है। उसके बाद it is use for wire and cable insulation, जो अपने घर पे वायरिंग होगी, ठीक है, वायरिंग में भी अपना Teflon का यूज होता है, ठीक है, किसमें, केबल्स में और इंसुलेशन में, ठीक है, मतलब टेबल्स फॉर इंसुलेशन नहीं, it is use for wire, जो अपनी वायर, वायर और केबल रही रहती है घर पे, उसमें क्या होता है, इसका यूज होता है Teflon का, ठीक है। तो I hope so अपन को इसकी प्रॉपर्टीज, इसका किस, किस तरह से ये प्रिपेयर हो रहा है और किस तरह से इसके यूजेस है, कहाँ का इसके यूजेस है, वो क्लियर हो गया होगा। एग्जाम में आता है, सिंपली आप आराम से लिख देगा, आपको पूरे नंबर मिल रहे होंगे, ठीक है। तो इसको आपको नोट कर लेना है। फिर अपन फोर्थ उसकी तरफ बढ़ते हैं।
फोर्थ क्या है अपना Nylon 6. अब ये Nylon 6 और Nylon 6,6 अलग है, मतलब आपको सेम लगेंगे कि, कि इसमें बस एक सिक्स बढ़ गया है और इसमें क्या है Nylon 6 है, तो आपको लगेंगे कि दोनों सेम ही है, बट सेम नहीं है। इसमें क्या होता है, ये सेम टाइप के जो मोनोमर्स हैं ये एक, एक दूसरे के साथ मिलते हैं, बट इसमें डिफरेंट टाइप के मोनोमर्स साथ में जुड़ के एक पॉलीमर का फॉर्मेशन करते हैं। ये क्या है आगे बताऊंगा, पर अभी थोड़े से डिफरेंसेस बता दें क्योंकि ये नाम में क्या है बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है कि ये सेम सेम है। ठीक है, Nylon 6 के क्या है, it is prepared by self condensation of alpha amino caproic acid. ठीक है, अल्फा अमीनो कैप्रोइक एसिड क्या होता है, जब ये सेल्फ कंडेंसेशन प्रोसेस होती है, इसमें सेल्फ polymerization प्रोसेस होती है, तब जाके Nylon 6 का फॉर्मेशन होता है। किस तरह से ये बनता है ये देख लेते हैं Prepration. जैसे अपन ने एक कंपाउंड लिया, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड लिया जिसका नाम क्या है, अल्फा अमीनो कैप्रोइक एसिड। ठीक है, अब क्या होगा इसमें किस तरह से प्रोसेस होगी, देखिए इस तरह, इसमें इस तरह से प्रोसेस होगी कि जो अपना ये H है, ठीक है, यहां से अपना H और यहां से अपना OH, ये अलग अलग हो जाएगा, ठीक है, निकल जाएगा। ठीक है, तो ये क्या होगा, H2O क्या हो जाएगा, यहाँ से डिकम्पोज हो जाएगा। ठीक है, कंडेंसेशन प्रोसेस से डिकम्पोज हो जाएगा। उसके बाद जो बचेगा, यहाँ से H तो खाली हो गया, यहाँ पे एक जगह छूट गई। ठीक है, उसके बाद OH यहाँ से गायब हो गया तो यहाँ पे एक जगह छूट गई, जिससे बहुत सारे और भी मोनोमर्स यहाँ पे आके जुड़ेंगे और एक उसका फॉर्मेशन करेंगे किसका, पॉलीमर का। ठीक है, और वो जो पॉलीमर होगा उसका नाम क्या होगा अपना, Nylon 6। I hope so अपन को क्लियर हो गया होगा कि Nylon 6 किस तरह से प्रिपेयर हुआ है। ठीक है, यहां से अपने एक H आयन निकला, यहां से OH निकला, तो क्या बाहर हुआ, H2O बाहर हो गया। ठीक है, तो यहां से एक H की जगह छूट गई, यहां से OH की जगह छूट गई, जिससे बहुत सारे मोनोमर्स आके जुड़ गए, तो ये क्या बन गया, एक पॉलीमर बन गया, जिस पॉलीमर का नाम क्या है, Nylon 6। ठीक है, उसके बाद इसकी प्रॉपर्टीज क्या है, ठीक है, it has good moisture resistant, moisture का ये बहुत प्यारा रेजिस्टेंट है। ठीक है, उसके बाद it has high strength and elasticity, ये बहुत ज्यादा इसमें स्ट्रेंथ है और साथ में इलास्टिसिटी, जो इलास्टिक मटेरियल जो आपने देखा होगा कि जैसे अपन खींचते हैं वो वापस आ जाता है। ठीक है, तो इसमें बहुत ज्यादा इलास्टिसिटी है, किसमें, Nylon 6 में। वहीं इसका यूज कहाँ करते हैं Nylon 6 का, mainly use for making tyres cords. ठीक है, जो टायर्स रहते हैं, टायर्स कॉर्ड्स रहते हैं, वहां पे मेनली इसका यूज किया जाता है। ठीक है, use for making durable hair comb, जो आपने कंघी देखी होगी, ठीक है, जिससे आप अपने बाल बना के आते हैं। ठीक है, मैंने तो अभी नहीं बनाया, पर वाली कंघी भी, कंघी में भी अपन किसका, Nylon 6 का यूज करते हैं। ठीक है, तो अपन को I hope so ये क्लियर हो गया होगा कि Nylon 6 के Prepration क्या है, किस तरह से ये बनता है और क्या-क्या इसकी प्रॉपर्टीज हो सकती हैं और कहां-कहां पे किस किस जगह पे ये यूज होता है। ठीक है, तो सिंपली आपको इसको नोट कर लेना है। ये डायग्राम को तो आपको क्या करना है, याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, कोई और ऑप्शन नहीं है और एग्जाम में पूछ लिया, पूछा ही जाता है। ठीक है, ये चैप्टर की बात करें, आप बोलेंगे यार भैया आप तो हर उसमें बोल रहे हैं बायोडिग्रेडेबल भी जब आपने पढ़ा है कि इंपॉर्टेंट है, उसके बाद जब मैंने डिफरेंशिएट बिटवीन में करा उसमें बोला इंपॉर्टेंट है। तो ऐसा यार कि देखिए मेरे को तो पता नहीं है कि एग्जामिनर कैसा क्वेश्चन बनाएगा, पर जो जो क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं ये वाले चैप्टर से, तो मेरे को हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही लगता है, क्योंकि कुछ भी पूछ लेता है आराम से। प्रॉपर्टीज अगर मैं ही अपना बताऊं तो मैं ही आराम से बना सकता हूं कि यार Prepration, Properties और यूजेस बताइए Nylon 6, Nylon 6,6 या फिर PVC PMA या फिर डिफरेंशिएट बिटवीन थर्मोप्लास्टिक थर्मो या फिर बायोडिग्रेडेबल जो पढ़ाया था उसमें भी बहुत प्यारा क्वेश्चन बन सकता है। तो वही है कि अपन को पूरा पढ़ना है, क्योंकि एग्जामिनर का कोई भरोसा नहीं है कैसे भी बना दे। और ये बहुत ईजी सब्जेक्ट है, अगर आप इसको आराम से एक, एक से दो महीना भी देंगे ना तो आपको पूरा अच्छे से स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आपको आराम से सीजीपीए बढ़ाने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो I hope अपन को Nylon 6 समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं आखिर Nylon 6,6 क्या होता है, ठीक है। इसको सेम समझने की गलती मत करना, उसमें सेम मोनोमर टूट के अपन का बहुत सारे वो बना रहा था, बट इसमें क्या होगा, दो डिफरेंट टाइप ऑफ मोनोमर्स, दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोनोमर साथ में जुड़ेंगे और क्या बनाएंगे, एक पॉलीमर का फॉर्मेशन करेंगे जिसका नाम क्या है, Nylon 6,6, ठीक है। तो इसकी Prepration क्या है, दो अपने मोनोमर, दो ऑर्गेनिक कंपाउंड साथ में जुड़ते हैं। पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है एडिपिक एसिड और सेकंड ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है अपना हेक्सा हेक्सामेथाइलिन डायमीन, ठीक है। जब ये दो कंपाउंड एक साथ जुड़ते हैं तो क्या होता है, दो H2O अपने बाहर हो जाते हैं, दो H2O compound अपने बाहर हो जाते हैं, जिसकी वजह से इसमें वैकेंट साइड बच जाती है, खाली साइड इसमें फॉर्म हो जाती है, जिससे बहुत सारे मोनोमर्स आके जुड़ते हैं और किसका फॉर्मेशन करते हैं, Nylon 6,6 का। अब ये किस तरह होता है ये थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, पहला अपना एडिपिक एसिड, इसको ऐड किया किसके साथ, हेक्सामेथाइलिन डायमीन के साथ, ठीक है। जब इसको ऐड करेंगे तो क्या होगा, देखिएगा यहां से अपना OH आयन निकलेगा और यहां से अपना H आयन, ये दोनों मिलके एक एक वन H2O का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहां से H और यहां से H, ये मिलके यहाँ पे दूसरा H2O, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, दो H2O यहाँ से बाहर हो जाएंगे। जैसे अपने ये दो H2O बाहर हो गए तो अपनी ये खाली जगह हो गई कार्बन की। जैसे अगर इसकी बात करें, ये OH हट गया तो यहाँ पे एक खाली जगह हो गई, ये आके जुड़ गया, ठीक है। उसके बाद ये जैसे ये C प्लस, यहाँ से ये वाला OH हट गया, ठीक है, यहाँ से ये हाइड्रोजन भी हट गया, तो यहाँ पे ये वैकेंट जगह छूटी, तो यहाँ से क्या हुआ, ये नाइट्रोजन आके यहाँ पे ऐड हो गया, ठीक है। उसके बाद लास्ट में भी ये अपना हाइड्रोजन गायब हो गया था, तो यहाँ पे भी एक वैकेंट जगह छूट गई, ठीक है। ये जो अपनी जगह छूटी है, ये जो अपनी जगह छूटी है, यहाँ पे क्या होगा, और ज्यादा मोनोमर आके साथ में जुड़ेंगे और एक चेन का फॉर्मेशन होगा जिसको अपन क्या बोलेंगे, पॉलीमर, और जो पॉलीमर का नाम क्या होगा अपना Nylon 6,6। I hope so अपन को Prepration समझ में आ गई। Nylon 6 और Nylon 6,6 को सेम समझने की गलती मत करना, उसमें क्या होता है, सेम टाइप का जो मोनोमर है वो भी कंडेंस होता है और वो उसका फॉर्म फॉर्मेशन करता है। बट Nylon 6,6 की बात करें तो इसमें क्या होता है, दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोनोमर्स या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड की बात करें, ये साथ में ऐड होते हैं और फिर जाके Nylon 6 का प्रमोशन वो फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है, प्रमोशन ही फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। Prepration अपन को समझ में आ गई। उसके बाद प्रॉपर्टीज देखें, प्रॉपर्टीज क्या है, it has high strength, melting point and elasticity. इसका क्या है, हाई स्ट्रेंथ है, मेल्टिंग पॉइंट इसका बहुत हाई है और इलास्टिसिटी भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। उसके बाद second point, it has good abstraction and moisture resistance. इसका भी सेम प्रॉपर्टी है जो Nylon 6 में थी, मॉइस्चर रेजिस्टेंस और मेल्टिंग पॉइंट इलास्टिसिटी, सेम ही प्रॉपर्टी आप इसमें लिख सकते हैं। उसके बाद कहां कहां पे इसका यूज कर सकते हैं, it has used for making fibre, socks, carpets etcetera. जो आपने फाइबर्स देखे होंगे, सॉक्स देखे होंगे जो आप जूतों में पहनते हैं, ठीक है। उसके बाद कारपेट्स जो आपके घर में बिछे रहते हैं उसमें Nylon 6 का यूज होता है, ठीक है। Second, it is use for making gears, bear, bearing and bushes, ठीक है। गियर्स बनाने में, बियरिंग्स में और बशेस में इसका और एक्सेट्रा इसमें इसका यूज होता है। I hope अपन को Nylon 6 भी बहुत से क्लियर हो गया होगा। मैं वही बोलूंगा, Nylon 6 और Nylon 6 को सेम समझने की गलती मत करना, दोनों डिफरेंट है। और क्या होता है, एक बार वीडियो को अगर समझ में नहीं आओ थोड़ा सा पीछे करना और एक बार फिर से देखना, ठीक है। टू एक्स पे लगा के आप आराम से क्लियर हो रही होगी। और मैं वही बोलूंगा, अगर आप वीडियो वन एक्स में देख रहे हैं बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर आप मेरी कोई सी भी वीडियो देख रहे हैं उसको आप करिए वन पॉइंट फाइव में या फिर वन पॉइंट सेवन फाइव में, आपको पूरा अच्छे से क्लियर हो रहा होगा तब भी, ठीक है। क्योंकि मैंने बहुत ही सिंपल भाषा में, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाया कि आप, आपका टाइम भी वेस्ट ना हो, आप आराम से वन पॉइंट फाइव या वन पॉइंट सेवन फाइव में लगा के आप आराम से देखें, आपको पूरी चीज़ क्लियर हो। अगर आपको समझने में थोड़ी और प्रॉब्लम होती है तो वन पॉइंट टू फाइव पे, पर आप नॉर्मल स्पीड में नहीं देखेंगे क्योंकि आपका फालतू टाइम वेस्ट हो रहा है उसमें, ठीक है। तो एक चीज बता दी कि आपको वन पॉइंट फाइव एक्स में देखना है, ठीक है, वीडियोस को। उसके बाद अपन को एक चीज क्लियर, नाइन सिक्स। अब अपना लास्ट टॉपिक बचता है, वो क्या है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने लास्ट टाइप, लास्ट टाइप के पॉलीमर की तरफ, जो है अपना पॉलिस्टर, ठीक है। पॉलिस्टर का अगर शॉर्ट फॉर्म देखें वो क्या होता है, पीईटी, और इसका फुल फॉर्म क्या होता है, पॉलीइथाइलीन टेरीपैथलिक एसिड, ठीक है। इसको अदर फॉर्म में अपन लिख सकते हैं डेक्रॉन और टेनिल। ये एग्जाम में आपको दिख सकता है क्वेश्चन कि बताइए डेक्रॉन का प्रॉपर्टीज, यूजेस और Prepration क्या है, या फिर टेनलॉन की Prepration, प्रॉपर्टीज और यूजेस क्या है, या फिर क्वेश्चन आराम से यही बनेगा पॉलिस्टर का Prepration, प्रॉपर्टीज और यूजेस बताइए, ठीक है। तो Prepration अपने इसकी पहले देख लेते हैं, फिर प्रॉपर्टीज देखेंगे, फिर यूजेस देखेंगे। Prepration क्या है, इसमें भी डिफरेंट टाइप के जो अपने मोनोमर्स बोले या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड बोले वो सा, साथ में जुड़ के एक पॉलीमर का फॉर्मेशन करते हैं, है ना। तो इसमें दो टाइप के ऑर्गेनिक कंपाउंड जुड़ेंगे। पहला जो ऑर्गेनिक कंपाउंड जुड़ेगा वो है टेरीफेथलिक एसिड, और सेकंड टाइप का ऑर्गेनिक कंपाउंड जुड़ेगा वो क्या है, इथाइलिन ग्लाइकोल, ठीक है। ये दोनों जब साथ में जुड़ेंगे तो क्या होगा, इसमें से माइनस इसमें से माइनस एन एच टू ओ बाहर निकलेगा और फिर क्या होगा, फॉर्मेशन पॉलिस्टर का, है ना। तो ये किस तरह से इसकी Prepration होगी वो देख लेते हैं। सबसे पहले एक पेन ले लेता हूं, यहां से अपना OH आयन कटेगा, यहां से अपना OH कटेगा, यहां से H बाहर निकलेगा और यहां से H बाहर निकलेगा, ठीक है। ये H जाके जुड़ेगा OH के साथ, तो क्या होगा, तो क्या होगा, एक अपना H2O बाहर निकल आएगा। उसके बाद ये वाला जो H आयन है ये OH के साथ जाके जुड़ेगा तो दूसरा H2O बाहर निकल आएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, माइनस एन एच टू ओ अपने बाहर निकल आएंगे। जैसे ही माइनस एन एच टू ओ बाहर निकल आते हैं तो यहाँ की क्या है, यहाँ की जगह वैकेंट हो जाएगी, खाली हो जाएगी। तो एक जगह यहाँ पे खाली हो गई, उसके बाद सेम कंपाउंड वहां से जुड़ जाएगा, यहाँ पे आके O यहाँ से जुड़ जाएगा और सेम लास्ट वाली जगह भी वेकेंट हो जाएगी। जैसे ही अपनी वेकेंट जगह हो जाती है तो क्या होगा, बहुत सारे मोनोमर्स, मोनोमर्स आके साथ में एडिशन, एडिशन polymerization करेंगे, साथ में जुड़ेंगे और एक पॉलीमर का फॉर्मेशन करेंगे जिसका नाम क्या है, पॉलीस्टर। ठीक है, तो I hope अपन को क्लियर हो गया होगा। उसके बाद उसके बाद लास्ट इसका प्रॉपर्टीज समझ लेते हैं। प्रॉपर्टीज क्या है, it has good resistant to solvent and moisture. ये क्या है, जो अपना मॉइस्चर होता है, मॉइस्चर पैदा होता है उसका गुड रेजिस्टेंट होता है। उसके बाद it is good fibre forming material, जो ये है ये गुड फाइबर फॉर्मिंग मटेरियल होता है। ठीक है, अगर यूजेस की बात करें कहाँ कहाँ ये यूज होता है, सबसे पहला it is use for magnetic recording tape. जो अपने मैग्नेटिक रिकॉर्डिंग टैप देखा होगा वहां पे आपका इसका यूज होता है। ठीक है, second it is use for blending with wool, और third it is use for making wrinkle free clothes. I hope so अपन को पॉलिस्टर बहुत से क्लियर हो गया होगा। इससे पहले अपन ने डिस्कस किया क्या, सबसे पहले अपन ने किया PVC. PVC कहाँ कहाँ यूज होता है, इट इज अपना पाइप्स हो गए, जो अपने ड्रेनेज सिस्टम में आपके पाइप्स लगे होंगे वहां पे अपना PVC का यूज होता है। और जो अपने विंडो, कार की जो विंडोज होती हैं, जो बोटल्स होती है, वहां पे इसका यूज होता है। और जो अपने रेनकोट जो आप बारिश के मौसम में पहनते हैं वहां पे इसका यूज होता है। ठीक है, उसके बाद अपना PMMA हो गया, ये भी आपका आराम से क्वेश्चन बन सकता है कि PMMA बताइए, prepration properties and uses of PMMA। ठीक है, उसके बाद PVC या फिर Teflon करके पूछ लेगा, और उसके बाद Nylon 6 पूछ लेगा। अगर आपने नोट नहीं किया सिंपली आपको पॉज करके वीडियो को नो, नोट कर लेना है, है ना। उसके बाद पूछ सकता है Nylon 6,6, इसमें वही डिफरेंस बताया था कि Nylon 6 और Nylon 6,6 सेम नहीं है, ये एक दूसरे से डिफरेंट है। इसमें से सिर्फ एक ही जो अपना कंपाउंड है, जो अपना अल्फा अमीनो कैप्रिक एसिड है, वो क्या होता है, वो कंडेंस होता है और फॉर्मेशन करता है किसका, Nylon 6 का। बट अगर बात करें Nylon 6,6 की, तो Nylon 6,6 में क्या होता है, दो डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड, दो डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड साथ में मिलके एक पॉलीमर का फॉर्मेशन करते हैं, जिस पॉलीमर का नाम क्या है अपना, Nylon 6,6. ठीक है, उसके बाद लास्ट जो अपन ने देखा वो क्या है, पॉलिस्टर। तो चलिए इसी के साथ आज के लेक्चर को कंप्लीट करते हैं। वीडियो को एंड करने से पहले मैं बता दूं, जो भी बच्चे इस वीडियो में नए हैं, ठीक है, जो भी बच्चे इस वीडियो में नए हैं, EDUCATION POINT CODING चैनल अपना स्टार्ट हो चुका है। जो भी अपने फर्स्ट ईयर के तो जो ऑलमोस्ट प्रॉब्लम खत्म कर दी है, बी ट्रिपल ई भी हो चुका है, इंजीनियरिंग केमिस्ट्री भी हो चुका है, इंजीनियरिंग फिजिक्स भी हो चुका है, बीसी उसके भी तीन चार यूनिट करवा चुके हैं, तो ऑलमोस्ट बी जो अपना फर्स्ट ईयर है वो कंप्लीट हो जाए। अब जैसे आप फर्स्ट ईयर वाले बच्चे जब सेकंड ईयर में जाएंगे, स्पेशली सी एस ऑफ I T की बात करें तो उसको कोडिंग लैंग्वेज में या प्रोग्रामिंग की फील्ड में थोड़ी और प्रॉब्लम होने वाली है, है ना। और बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिसको प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग से बहुत ज़्यादा डर लगता है, है ना। उसी के लिए अपने क्या EDUCATION POINT CODING channel start किया है, जिसपे अभी नाइन नाइन सेवेंटी वन सब्सक्राइबर नहीं है, अपने वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट कर चुके हैं। उसके लिए मैं बहुत बहुत थैंकफुल हूँ आपका, ठीक है। मैंने जिस तरह बोला था कि आप दो महीना है अभी, पर आपने उससे पहले ही कुछ ही दिन में, मतलब एक महीना भी नहीं हुआ हमें चैनल खोले हुए, और आपने वन के सब्सक्राइबर हिट कर दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू, ठीक है। तो इस चैनल पे अपना क्या होगा, तीन लैंग्वेजेस आपको सिखाई जाएगी। सबसे पहली होगी पाइथन, उसके बाद होगी अपनी सी प्लस प्लस और थर्ड होगी अपनी जावा, है ना। इसके अलावा भी जो कोडिंग फील्ड से रिलेटेड या फिर स्किल्स की बात करें या फिर रोड मैप्स की बात करें अलग फील्ड के, वो सारी वीडियोस इस पर डलेगी। मतलब आपके जो करियर की गाइडेंस है वो सारी इस चैनल पर मिलेगी। अगर आप टेक्नोलॉजी फील्ड से हैं या आपने बीटेक लिया है तो आपके लिए चैनल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। इस पर जो अपनी कॉन्टेंट डलेगा, जो भी वीडियोज़ डलेगी वो इस लेवल की डलेगी। अगर आप टेंथ क्लास में हैं, अगर आप ट्वेल्थ क्लास में, जिसमें आपको कोडिंग का एक भी नॉलेज नहीं है, वो वो तब भी आपको आराम से यहाँ पे कोडिंग समझ में आ रही होगी। वीडियो लेक्चर इस हिसाब से बनाए जाएंगे कि एक टेंथ क्लास का बच्चा भी आराम से उस चीज़ को समझ पाए, ठीक है। तो आपको इसको क्या करना है, सीधे सब्सक्राइब कर लेना है, है ना, सब्सक्राइब करके रख लेना है, जिससे अपन ये कब स्टार्ट होगा, जैसे ही आप अभी सेकंड सेम में आपके एग्जाम जैसे ही खत्म होते हैं, जब आप थर्ड सेम में या सेकंड ईयर में जाएंगे तब आपकी क्या है कोडिंग फील्ड आपकी स्टार्ट हो जाएगी, आपके सब्जेक्ट भी वैसे आने, तब आप पे इस पे वीडियोस डालना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं। बाकी कुछ अपने फ्री कोर्सेज हैं, इनके जो लिंक्स हैं मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अगर आपको कोई से भी सब्जेक्ट पढ़ना है आप सिंपली डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, वहां पे आपको इनकी प्लेलिस्ट आराम से मिल जाएगी, दूर भटकने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और बाकी कुछ पेड सब्जेक्ट भी है, जैसे M one, M two, E G और बेसिक सिविल इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, ठीक है। बेसिक सिविल की क्लासेस यूट्यूब पे डालना स्टार्ट हो गई है और मैकेनिक्स वाला जो पार्ट है ये पेड है, ठीक है। तो आपको इसके लिए क्या करना होगा, ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उसको डाउनलोड करिएगा, वहां पे आपको सर्च करना है। अगर आपकी आरजीपी यूनिवर्सिटी या फिर पुणे यूनिवर्सिटी या जो भी यूनिवर्सिटी है, आप उस पर जाएंगे, वहां पे आपको सर्च करना है कोर्सेज, उसका प्राइस सेवन नाइन्टी नाइन है, आप सिंपली लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। और कोई भी दिक्कत हो आप सिंपली इन नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं कि भैया कोर्स लेने में दिक्कत आ रही है या कोई भी और डाउट हो, ठीक है। तो और इस ये वीडियो आपको कैसी लगी उसका रिव्यू आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा, जिससे मैं वीडियोस को इंप्रूव कर पाऊँ, है ना। तो इसी के साथ वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।